अब जो तथ्य सामने आ रहे हैं उनके मुताबिक श्रद्धा की 2020 में आफ्ताब ने पिटाई की थी और एक तस्वीर भी उस वक्ती सामने आई है जब श्रद्धा के चेहरे पर चोटों के निशान साफ देखे जा सकते हैं जब श्रद्धा को मारा थमूरी तरह से आफ्ताब ने उस वक्त तब एक चैट दोनों के बीच जो हुई उसके कुछ एकसर्प्स हैं कुछ पॉइंट पार्ट्स हैं जो हम आपके सामने रख रहे हैं यहां देखिए यह मेरे खाल से एक चैट है जो श्रद्धा ने अपने किस अपने किसी दोस के साथ की है और इसमें लिखा है कि कल की बीटिंग के बाद यानि पिटाए के बाद मेरी पूरी शरीर में दर्द है और यह श्रद्धा वाकर का वाट्स अप का एक पोर्शन है जो हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं वो किसी को कह रही है कि मैंने लेट र बीटिंग येस्टेड़े साफ साफ लिख रही है कि और गैनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी सेहत ही नहीं बलकि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी और गैनिक फार्मिंग सीखनी है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करो साफ लिखी गई है इस वाट्साप चैट में जी न्यूस पर श्रद्धा की चैट के ये एक्स्क्लूसिफ पोर्शन आप इस वक्त देख रहे हैं आफ्ताब आज घर छोड़ देगा पहले पॉइंट में ये लिखा है श्रद्धा ने और ये भी लिखा है कि कल की जो मेरी मा पड़ी है मुझे उसके बाद मेरा शायद बीपी लो है मेरे पूरे शरीर में दर्ध हो रहा है और मैं बाहर नहीं आप आउंगी साफ तोर पर लिखा गया है 24 नमबर 2020 की इस चैट में की आफ्ताब ने श्रद्धा को मारा और उसके बाद से उसकी सव्यत काफी खराप थी और एनरजी नहीं है नहीं बची है बेड से उठने की भी ये भी लिखा हुआ है इस चैट में also I need to make sure he moves out today मैं इस बात की पूरी कोशिश करूँगी कि वो आज बाहर निकल जाए और ये चैट श्रद्धा ने शायद अपने किसी खरीबी के साथ किसी दोस के साथ की और उस ये साथ जिक्र है कि एक दिन पहले ही यानि कि 23 नवंबर 2020 को आफ़ताब ने मारा था श्रद्धा को और इस वक्ति जो दो तस्वीरे आप देख रहे हैं एक तरफ देखिए वो तस्वीर है 2020 की ये तस्वीर है दो साल पहले की जो श्रद्धा का चेहरा साफ आप देख सकते है उस पर चोटों के निशान है नाक पर गाल पर आँख के पास चोट के निशान नजर आ रहे हैं और दो साल पहले की श्रद्धा की ये चैट जो आप देख रहे हैं एक्स्क्लूसिवली इस चैट के कुछ पोर्शन हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें उसने ये साफ कहा है क कि जो कल मुझे मार पड़ी उसके बाद से मेरे शरीर में एनरजी नहीं बची है बेट से भी उटने की श्रद्धा की वाट्साप चैट दो साल पहले की उसके एक्स्क्लूसिव पोर्शन हम आपको इस वक दिखा रहे हैं 24 नमंबर 2020 को श्रद्धा ने ये अपने किसी करीब को लिख कर भेजा है कि मेरे शरीर पर मेरा पूरा शरीर दुख रहा है बीपी मेरा शायद लो है और सिंसिर अपॉलोजी इस फॉदर ट्रबल माफी भी मांग रही है अपने दोस्ते कि आपको तकलीफ दी उसके लिए माफी चाहती हूँ लेगिन मैं आज ये एंशोर करूं करता था आफताब श्रद्धा को और उसके निशान उसके चेहरे पर भी साफ नजर आ रहे हैं दो साल पहले की इस तस्वीर में श्रद्धा के नाक और गाल पर चोट की निशान आप देख सकते हैं और गैनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी सेहत ही नहीं बलकि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी और गैनिक फार्मिंग सीखनी है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करो